Ted Hughes अपना बहुत ही famous poem The Thought Fox में एक्चुअली एक मेटापोएट्रिकल थीम यूज़ किए हैं। इस पोएम में उन्होंने फॉक्स को पर्सोनिफाई किया है और एज ए सिंबल यूज़ किया है पोएटिक इंस्पिरेशन के तहत, ठीक है। तो वो यहाँ पे डिस्क्राइब करते हैं कि कैसे एक फॉक्स आता है और उसको देख करके एक जो राइटर है जो अपना एक विंटर का शाम में अपना घर में बैठे हैं और बाहर फॉरेस्ट में देख रहे हैं, वो कुछ लिखने का कोशिश कर रहे हैं, पोएट्री लिखने का कोशिश कर रहे हैं, लेकिन उस, उनका दिमाग में कुछ आ नहीं रहा। तो एक फॉक्स आता है बाहर से, उसको वो धीरे धीरे करके देख पाते हैं और अचानक से वो फॉक्स उनका दिमाग के अंदर घुस जाता है और पोएट्री प्रिंट हो जाता है। तो एक्चुअली ये कैसे एक राइटर एक पोएम को लिखते हैं और क्रिएटिविटी कैसे काम करता है, पोएटिक इंस्पिरेशन कैसे काम करता है, इसी को लेके ये पोएम है thought fox. I imagine this midnight moments forest. तो सबसे पहले वो क्या बोलते हैं कि मैं इमेजिन कर रहा हूँ, मैं कल्पना कर रहा हूँ कि ये एक मिडनाइट मोमेंट का फॉरेस्ट है। मिडनाइट इन द सेंस मतलब एकदम मध्य रात्रि का, बारह बजे का, ठीक है। उस, उस मिडनाइट का जो मोमेंट होता है उसमें एक फॉरेस्ट को मैं इमेजिन कर रहा हूँ, ठीक है। अब यहाँ पे एक रियलिटी और इमेजिनेशन के बीच में जो बाउंड्री है ना वो ब्लर हो गया है। अब यह जो फॉरेस्ट है वो सचमुच में भी एक फॉरेस्ट हो सकता है जो राइटर का घर का बाहर हो, और ये एक अनकॉन्शियस माइंड का भी एक बहुत स्ट्रॉन्ग सिंबल है। हम्म, जहाँ पे फॉरेस्ट आपका सिंबलाइज करता है कि उनका अनकॉन्शियस माइंड में क्या चल रहा है, क्योंकि अनकॉन्शियस माइंड में भी डार्कनेस होता है, वहाँ हम लोग क्लियर नहीं होते कि अनकॉन्शियस माइंड हम लोग को कंट्रोल का बाहर होता है, उसमें सब चीज़ क्लियर नहीं होता है, वो काफ़ी इंस्टिंक्टिव होता है, ठीक है। तो इसीलिए फॉरेस्ट को अनकॉन्शियस माइंड के साथ तुलना किया जा रहा है। हम्म, समथिंग एल्स is alive, कुछ और भी चीज़ है ना जिंदा है। तो ये जो मिडनाइट मोमेंट का फॉरेस्ट है, ठीक है, ये अनकॉन्शियस माइंड है, इसमें कुछ और भी चीज़ जिंदा है। किस चीज़ को छोड़ करके यहाँ बोल रहा है कुछ और भी चीज़ जिंदा है, तो मतलब, मतलब कोई और भी जिंदा चीज़ इसमें ऑलरेडी है। एक जिंदा चीज़ तो पोएट खुद, यानी जो बैठ करके जो पोएम का स्पीकर है, जो पोएट्री लिखने का कोशिश कर रहे हैं, वो खुद जिंदा है। उनको छोड़ के और भी क्या चीज़ है? The clock's loneliness and this blank page where my fingers move. तो पूरा सेटिंग में बस कुछ ही चीज़ है, ज़्यादा चीज़ नहीं है। एक पोएट खुद, मतलब जो बैठ के पोएट्री लिखने की कोशिश कर रहे हैं, एक है क्लॉक, घड़ी, और लोनलीनेस। देखिए वर्ड चॉइस को आप देखिए कि घड़ी जो है ना वो काफ़ी लोनली है, ठीक है, क्यों घड़ी के साथ और कोई ज़्यादा चीज़ है नहीं उसका साथ देने के लिए, बस कौन है, बस राइटर खुद है। एंड द ब्लैंक पेज, एक खाली पन्ना है, वेयर माई फिंगर्स मूव, जिसमें मेरा हाथ रखा हुआ है। हाथ क्यों रखा हुआ है खाली पन्ना में? क्योंकि वो खाली पन्ना को मैं पोएट्री लिख करके भरना चाहता हूँ, ठीक है। लेकिन अभी पोएट्री मेरे दिमाग में आ नहीं रहा है, लेकिन मैं कोशिश कर रहा हूँ लिखने का। ये एक स्ट्रगल को दर्शाता है कि क्रिएट, कुछ चीज़ क्रिएट करने का एक स्ट्रगल, ठीक है, एक इंस्पिरेशन को लाने का स्ट्रगल, एक वेट, उसके लिए पोएट वेट कर रहे हैं, स्ट्रगल कर रहे हैं कि कैसे वो अपना जो क्रिएटिविटी आइडिया है उसको लाए और उसको बढ़िया से लिखे, ठीक है। ज़्यादा कुछ नहीं है, सिर्फ एक क्लॉक है, ठीक है, वो जब से, अ, मतलब अपना टाइम दर्शा रहा है, ठीक है।
और बस फॉरेस्ट है। Through the window I see no star. यहाँ तक कि इतना अकेलापन पूरा चीज़ में है कि उनको कोई स्टार भी नहीं दिख रहा। अंधेरा तो है, विंटर का शाम है, रात है, लेकिन रात में कोई सितारा भी नहीं है, कोई सितारा मुझे नहीं दिख रहा विंडो से। It's very dark. Something more near, कोई जो चीज़ है ना वो थोड़ा सा और पास आ रहा है। यही चीज़ को फर्स्ट स्टैंजा में क्या बताया गया था कि कोई चीज़ का प्रेजेंस है ना, जो राइटर है, जो पोएट है, वो समझ पा रहे, वो भांप पा रहे कि उनको छोड़ करके, क्लॉक को छोड़ करके और ब्लैंक पेज को छोड़ करके कुछ और चीज़ तो है, लेकिन वो क्या चीज़ है वो समझ नहीं पाए। सेकंड स्टैंजा में समझ रहे वो और करीब आ रहा वो चीज़। Though deeper within darkness is entering the loneliness. हालांकि वो करीब तो आ रहा है लेकिन नजर नहीं आ रहा है, क्योंकि वो जैसा लग रहा है अंधेरे में वो और गहराई में घुसा जा रहा और अंधेरे में वो घुस जा रहा, लेकिन अंधेरे में घुस करके मेरे नज़र से दूर है, लेकिन मेरा पास आने का, मेरे करीब आने का कोशिश कर रहा है। और ये जो मेरा लोनलीनेस है ना, ये जो मेरा क्लॉक का लोनलीनेस है, ये जो मेरा पेज का लोनलीनेस है, पेज का loneliness in the sense page blank है, पेज में कुछ लिखा नहीं हुआ है, और मेरा जो लोनलीनेस है, मैं किस चीज़ को डिज़ायर कर रहा हूँ, क्रिएटिविटी को डिज़ायर कर रहा हूँ, आ नहीं रहा, तो सब कोई लोनली है, क्लॉक लोनली है, पेज लोनली है, मैं लोनली हूँ, पूरा फॉरेस्ट लोनली है, लेकिन इसमें भी एक कोई चीज़ है, कुछ एक चीज़ है, क्या है वो मुझे नहीं पता, कुछ एक चीज़ है जो करीब आने का कोशिश कर रहा है, ठीक है। Cold delicately as the dark snow a fox's nose touches twig leaf. अब आया सबसे पहले थर्ड स्टैंजा में सबसे पहले फॉक्स का जिक्र हुआ। तो ठंडा, जाहिर सा बात है विंटर का शाम है इसलिए ठंडा तो होगा ही। डेलिकेटली मतलब बहुत ही आराम से, as the dark snow. Snow क्या है? स्नो तो वाइट होता है, लेकिन डार्क क्यों कहा गया? क्योंकि रात का स्नो है इसीलिए, ठीक है। तो एकदम अंधेरा हो गया है, काला गहरा स्नो में बहुत ही महीन सा प्यारा सा ठंडा तरीके से एक फॉक्स आया, पूरा नहीं सिर्फ उसका नाक। A fox's nose touches twig, twig यानी टहनी, लीफ यानी पत्ता। तो वहीं झाड़ी में से, फॉरेस्ट का झाड़ी में से जैसे एक फॉक्स का सिर्फ नोज दिखाई दिया, जैसे एक फॉक्स क्या है, सिर्फ अपना मुंह घुसा रहा है, ठीक है, वो फॉरेस्ट के अंदर ही है, वो पूरा अपने सिर बाहर नहीं किया, सिर्फ उसका नाक दिख रहा है, ठीक है, टहनी में से, पत्ता में से। Two eyes serve a movement, पहले नाक दिखा, अब क्या दिख रहा, अब दो आंखें दिख रही है। Two eyes serve a movement, दोनों आंखें चल रही है, चल रही है इन द सेंस मतलब आंखें जो ब्लिंक करता है ना, इधर उधर मूव करता है, तो वही बता रहा है कि दोनों आंख को मूवमेंट दिखने को मिल रहा। That now and again now and now and now, देखिए कितना बार रिपीटेशन किया गया नाउ का, now and again now and now, मतलब अभी फिर से अभी, अभी और अभी। तो ये बार बार ये नाउ को रिपीट करने का कारण है कि वो दिख रहा है, धीरे धीरे करके एक बार दिख रहा है, एक बार छुप रहा है, एक बार दिख रहा है, दोबारा से ब्लिंक कर रहा है, ठीक है। तो ये एज एज if वो एक लाइव इवेंट का ये जो बार बार रिपीटेशन कर रहे हैं ना, वो जानबूझ करके कर रहे हैं ताकि जो रीडर है वो भी उस टेंशन को समझ सके, वो भी उस माहौल को समझ सके, जैसे एक पूरा सिनेमैटिक मतलब फीलिंग वो देने का कोशिश कर रहे हैं कि धीरे धीरे आंखें जल रहा है और पोएट को वो अट्रैक्ट कर रहा है, ठीक है। पोएट देख रहे हैं कि ये तो एक फॉक्स है, ठीक है, उसका आंख अभी जल रहा है, अभी इधर अभी उधर, okay.
Sets neat prints into the snow between trees. Okay, अब वो क्या कर रहा है, अब वो फॉक्स क्या कर रहा है, नीट यानी कि क्लीन, साफ, प्रिंट यानी कि उसका फुटप्रिंट। फॉक्स जब चल के आएगा तो पूरा स्नो है, तो स्नो के ऊपर उसका पैर का छाप पड़ेगा ना, तो वहीं आराम से एकदम साफ सुथरा पैरों का छाप वो छोड़ रहा है स्नो में, बिटवीन ट्रीज, गाछ के बीच में, पेड़ों के बीच में। And wearily a lame shadow lags by a stump and in hollow of a body that is bold to come. Warily, warily मतलब होता है कॉशियसली, ठीक है, काफी सतर्क तरीके से, अलर्ट तरीके से। A lame shadow, lame in the sense ineffective, hmm, unclear, shadow, shadow मतलब तो परछाई, तो एक सही से ना दिखने वाला, एक सही से समझ में ना आने वाला या सही से पहचान ना करने वाला एक परछाई क्या कर रहा है, लैग कर रहा है। लैग यानी पीछे पड़ जाना, ठीक है, पीछे पड़ जा रहा है। Stump by a stump and in hollow. Stump in the sense यहाँ आपका छोटा छोटा जो जंगल में छोटी छोटी झाड़ियाँ रहता है ना, या पेड़ पौधों का जो थोड़ा स्टेम वगैरह रहता है, उसी को स्टम्प कहा जाता है। छोटा छोटा पेड़ पौधा, छोटा झाड़ी, तो कहीं झाड़ी के पीछे या कहीं कोई छोटा पेड़ के, के पीछे वो कभी-कभी वो परछाई पीछे पड़ जा रहा, ठीक है, कभी इस झाड़ी के पीछे दिख रहा, कभी उस झाड़ी के पीछे दिख रहा, लेकिन क्लियरली नजर नहीं आ रहा, थोड़ा थोड़ा करके, कभी इधर कभी उधर। And in hollow of a body that is bold to come. Hollow मतलब होता है कि आपका एम्प्टी, फांका, ठीक है ना, ऑफ अ बॉडी। इसका मतलब ये भी है कि परछाई है तो बॉडी भी होगा, फॉक्स भी होगा, बिना फॉक्स होगा तो परछाई कहाँ से दिखेगा, लेकिन वो बॉडी है ना सही से दिख नहीं रहा है। Body is not concrete, body is hollow. यहीं से एक हिंट हम लोग को मिलता है कि फॉक्स रियल का फॉक्स नहीं है। अगर रियल का फॉक्स होता तो उसका कंक्रीट बॉडी होता, दिखने वाला बॉडी होता, सचमुच का शरीर होता, लेकिन ये तो फांका शरीर है, ठीक है, मतलब फॉक्स ही एक सिंबॉलिक फॉक्स। यहीं पे पहला हिंट हम लोग को मिलता है, क्लियर हिंट पहला मिलता है, that is bold to come. लेकिन जो आने के लिए तैयार है, जिसको आने में कोई डर नहीं, जो अभी आने वाला है, यहाँ bold in the sense certain, assured, ठीक है, जो अब आने ही वाला है, एकदम निश्चित तरीके से आने वाला है, अपना अपीयरेंस करने वाला है, इतना देर से जो हाइड एंड सीक एक तरीके से खेल रहा, कभी नाक दिखा रहा, कभी आंख दिखा रहा, कभी परछाई दिखा रहा, लेकिन लग रहा है अब वो धीरे धीरे अपना पूरा शरीर को प्रकाश करने वाला है, ठीक है। Across clearings an eye, a widening deepening greenness. Clearings का मतलब होता है आपका वहीं झाड़ी के बीच में ही या जंगल के बीच में ही थोड़ा सा जो साफ सुथरा इलाका रहता है, कभी थोड़ा सा छोटा घास वगैरह जमीन, ठीक है, जहाँ से आदमी चल वल के जाता है, ठीक है, उस जगह को क्लियरिंग्स बोलते हैं, जिसमें बहुत घना पेड़ नहीं रहता, वो वाला जगह। तो वैसा क्लियरिंग का आर पार क्या हो रहा है, फिर से एक आंख दिखा, अ वाइडनिंग डीपनिंग ग्रीननेस, एक वाइड होता हुआ, एक मतलब फैलता हुआ, एक बहुत ही गहरा हरा कलर दिखा। हरा कलर इन द सेंस जो मतलब फॉक्स का आई का कलर होता है, खास करके रात में देखिएगा कोई भी जंगली जानवर का आंख हो ना, वो बहुत ही ब्राइट ग्रीन एक शाइन करता है, ठीक है ना, चमकता है वो। तो उसी को बताया जा रहा है कि वाइडनिंग डीपनिंग ग्रीननेस। तो एक तो यहाँ पे डीप शब्द समझने का है, एक वाइड शब्द समझने का है, एक ग्रीन समझने का है। डीप यहाँ पे एक तरीके से सिंबॉलिक कर रहा है आपका अनकॉन्शियस माइंड का डेप्थ को, कि ये जो फॉक्स है तो एक्चुअली पोएटिक क्रिएटिविटी है, तो ये जो उठ के आ रहा है ना, ये कहाँ से आ रहा है? ये एकदम अनकॉन्शियस माइंड में से उठ के आ रहा है, जिसका डेप्थ कॉन्शियस पोएट नहीं भाप सकते हैं। कोई भी कॉन्शियस आदमी अपना अनकॉन्शियस माइंड का डेप्थ को ना भाप सकता है, ना कंट्रोल कर सकता है। अनकंट्रोलेबल तरीके से उठ करके आ रहा है। ग्रीननेस, ग्रीन भी एक तरीके से क्रिएटिविटी या फ्रेशनेस का एक सिंबल है, जनरेशन का एक सिंबल है। तो कुछ नया चीज़, एक नया ऊर्जा लेके, एक नया क्रिएटिविटी लेकर के वो अनकॉन्शियस का एकदम गहराई से उठ करके आ रहा है, जिसका विस्तार बहुत ज़्यादा है। ये जो क्रिएटिविटी है ना, ये छोटा, ये कोई लिमिटेड चीज़ नहीं है, इस ये अनलिमिटेड है, ठीक है। और क्योंकि ये अनलिमिटेड है इसीलिए इसका थोड़ा थोड़ा चीज़ ही दिख रहा है। जो चीज़ अनलिमिटेड है वो होलनेस में कैसे आप देख, देख सकते हैं, है ना, वो तो आपका मतलब समझ के ही परे है, आपका परसीविंग से ही परे है। That's why coming about its own, sorry, brilliantly concentratedly coming about its own business. Brilliantly मतलब बहुत बढ़िया तरीके से, कंसंट्रेटेडली यहाँ मतलब विथ कंसंट्रेशन, बहुत ही अटेंशन का साथ, बहुत ही मनोयोग का साथ, बहुत ही अच्छे तरीके से फोकस के साथ वो क्या कर रहा है, coming about its own business, अपना काम में वो आ रहा है, अपना काम से वो मतलब रख रहा है। जो चीज़ के लिए, जो उसका पर्पस है, जिसका वजह से वो कभी इधर झाँक रहा उधर झाँक रहा, पास आने का कोशिश कर रहा, वही पर्पस को अब वो फुलफिल कर रहा है। और इस पर्पस में वो पूरा कंसंट्रेशन लेके है, पूरा फोकस लेके है, और बहुत ही बढ़िया, बहुत ही मेजेस्टिक तरीके से वो आ रहा है। अब अपना पर्पस वो फुलफिल करेगा, फॉक्स का जो भी पर्पस हो वो फुलफिल करेगा। हम लोग को तो पता है उसका पर्पस क्या है कि क्रिएटिविटी देना, पोएट का दिमाग में वो जो क्रिएटिव पोएटिक इंस्पिरेशन है उसका पूर्ण प्रकाश घटना, ताकि पोएट जो ब्लैंक पेज है उसको भर पाए। तो इससे ही हम लोग को हिंट मिलता कि अब पोएट लिखने वाले हैं, अब पोएट का जो क्रिएटिव इन मतलब इंस्पिरेशन है वो काम करने वाला है, अब उनका दिमाग में आइडिया ऑफ पोएट्री आने वाला है। टिल, अब देखिए टिल, ये जो आखिरी स्टैंजा है इसमें टिल हो गया, मतलब अब कुछ काम होने जा रहा है, अब एक एक्शन है। जब तक कि with a sudden sharp hot sting of fox it enters the dark hole of the head. अचानक से एक सडन, अचानक, शार्प यानी बहुत ही इंटेंस, बहुत ही तेज, hot stink of fox, stink यानी कि बदबू, ठीक है। अब जाहिर सा बात है क्योंकि कोई भी जंगली जानवर होगा तो उसका आसपास से बहुत खुशबूदार वो लोग तो डीओ वीओ तो लगाते नहीं कि बहुत खुशबू आएगा, थोड़ा सा एक मतलब बू तो आएगा ही ना, तो वही को स्टिंक बोला जा रहा है, ठीक है। तो ये स्टिंक एक तरीके से एक नेचुरलनेस या वाइल्डनेस को भी सजेस्ट करता है, ठीक है। तो अब अल्टीमेटली अब एकदम नज़दीक से पोइट को क्या आने लगा, एक बहुत ही तेज, एक बहुत ही अचानक से और एक बहुत ही hot, hot in the sense, गरम, गरम इन द सेंस रिसेंट, मतलब एकदम सामने आ गया है, उसका प्रॉक्सिमिटी को, है ना, इतना पास वो आ गया है कि जैसे उसका सांस प्रश्वास, उसका बॉडी का टेम्परेचर, उसका बॉडी का वार्मथ या उसका सांसों का भी जैसे वार्मथ पोइट समझ पा रहे हैं, वो उन पे आ रहा, वो आँच कर पा रहे हैं, इतना पास वो आ गया, एकदम अचानक से आ गया है वो, लेकिन पोइट लेकिन ट्रेस नहीं कर पाए, वो सिर्फ कभी इधर कभी उधर एक पार्ट देख रहे, अचानक से वो अभी आ गया और आकर के सीधा कहाँ घुस गया, it enters the dark hole of the head, दिमाग का एक अंधेरा गुफा में वो घुस गया। जैसे फॉक्स अपने मतलब एक्चुअल फॉक्स जैसे उसका एक अपना कोई डेन होता है, ठीक है, अपना कोई गुफा होता है, अ, कोई केव में वो अंधेरा की, अ, गुफा में घुस जाता है, ठीक ऐसे ही क्योंकि ये Thought Fox है तो इसका गुफा क्या है, ये कहाँ पे आश्रय लेने जाएगा, ये जाएगा पोएट का दिमाग में, क्योंकि ये तो है ही पोएटिक इंस्पिरेशन का एक सिंबल, ये तो है ही क्रिएटिविटी, तो क्रिएटिविटी अल्टीमेटली कहाँ जाएगा, आदमी का दिमाग में नहीं जाएगा, वहीं से ना आदमी उस क्रिएटिविटी को दर्शाएगा। तो अल्टीमेटली पोएट के दिमाग में क्रिएटिविटी घुस गया, Thought Fox घुस गया। The window is starless still, लेकिन ये जो वो घुसा उसका वजह से क्या आसपास का वातावरण में कोई चेंज हुआ? नहीं हुआ, क्योंकि जो खिड़की है ना वो अभी भी लेकिन स्टारलेस ही है, उसमें अभी भी कोई, अ, मतलब सितारे का रोशनी नहीं है, मतलब night is still dark, night has still no star, कोई सितारा अभी भी नहीं है। द क्लॉक टिक्स, क्लॉक लेकिन अभी भी वैसा ही है जैसे पहले वो लोनली था, अभी भी क्लॉक लोनली है, अभी भी वो चल रहा है, समय का वो बयान कर रहा है। द पेज इज प्रिंटेड, बस फर्क इतना ही है कि शुरुआत में जो पेज ब्लैंक था अभी वो पेज क्या हो गया है, प्रिंट हो गया है। इन द सेंस क्या कि पोएट पोएम लिख चुके हैं, उनको पता भी नहीं चला, ठीक है, अनकॉन्शियसली। जैसे देखिए एक तरीके से द पेज इज प्रिंटेड आपको एक बार पढ़ के लगेगा तो पोएट ने तो कभी कुछ लिखा ही नहीं, सिर्फ अब तक पूरा पोएट्री में क्या दिखाया गया कि एक बार फॉक्स इधर आ रहा, एक बार उधर आ रहा, पोएट सिर्फ उस तरफ उनका पूरा ध्यान है, कभी नाक देख रहे हैं, कभी दोनों आंख देख रहे हैं, कभी परछाई देख रहे हैं, उसी में पूरा फोकस बना के बैठे और अचानक से फॉक्स एकदम सामने से आकर के उनका दिमाग में घुस गया। बस इतना ही वर्णना किया हुआ है। यही उनका हिडन मैसेज है। ह्यूज तो यही समझाना चाहते हैं कि पोएट्री राइटिंग जो है ना, ये कोई कंप्लीटली कॉन्शियस प्रोसेस है ही नहीं, ये आपका अनकॉन्शियस माइंड से ही उठ करके आएगा, ठीक है। आप इसमें कंट्रोल नहीं कर सकते कि हाँ आप इसको रियलाइज भी हमेशा पूरा कॉन्शियसनेस से नहीं कर सकते कि हाँ अब यह आइडिया मेरे दिमाग में आया, अब मैंने एक वर्ड लिखा, अब ये दूसरा आइडिया आया, अब मैंने दूसरा वर्ड लिखा, वैसे करके नहीं है। आपको बस वेट करना है, आपको डिस्ट्रैक्टेड नहीं होना है, आपको फोकस बनाए रखना है कब आपका Thought Fox आएगा, ठीक है। आपको बस उसको स्पॉट करना है, कब आपका इंस्पिरेशन आएगा, कब आपका अनकॉन्शियस माइंड में से, अनकॉन्शियस माइंड का डेप्थ में से, गहराई में से एक आइडिया फ्रेश निकल के आएगा और बस उसको आपको भांपना है। उस पर जैसे ही वो निकल करके आएगा आपको उसको फोकस बनाए रखना है। जैसे थोड़ा थोड़ा करके फॉक्स का थोड़ा थोड़ा हिस्सा दिखा, फिर अचानक से वो आ गया, वैसे ही आपका आइडिया भी थोड़ा थोड़ा पहले दिखेगा। आपको पेशेंस नहीं लूज करना, बढ़िया से उसमें फोकस बनाए रखना है। तब क्या होगा, आपका अनजाने में ही धीरे धीरे आपका लिखना हो जाएगा। द पेज इज प्रिंटेड। और यहाँ जो स्टारलेस का वर्ड है ना, इसका भी एक और मतलब निकल के आता है कि स्टार को हमेशा ट्रेडिशनली लिंक किया जाता है हेवन से, ठीक है ना, एक तरीके से लक से। हम्म, तो एक ट्रेडिशनल इसका कंसेप्ट है कि पोएट्री का जो क्रिएटिविटी है वो एकदम डिवाइन एक इंस्पिरेशन से आता है। जैसे आप देखिएगा कि पहले का ज़माने का जो भी पोएट थे वो हमेशा म्यूज़, ठीक है ना, एक म्यूज़ का कंसेप्ट है कि म्यूज़ को वो लोग अ, मतलब इन्वोक करते थे कि हेवनली म्यूज़ या पोएट्री गॉडेस का आशीर्वाद मिलेगा तो बढ़िया से उनका पोएट्री चलेगा। तो यहाँ पे यूज़ उसको थोड़ा सा डीसेंटर करने का कोशिश कर रहे हैं। वो पोएट्री को कोई हेवन सेंट आशीर्वाद या कोई डिवाइन फ्लैश ऑफ इमेजिनेशन नहीं बताना चाह रहे। वो कहना चाह रहे हैं कि पोएट्री जो हाँ से जहाँ से क्रिएटिविटी आएगा, इंस्पिरेशन आएगा, वो तुम्हारा दिमाग में अनकॉन्शियस, अनकॉन्शियस माइंड के डेप्थ में से ही आएगा। बस तुमको पेशेंट रहना है, बस तुमको वॉचफुल रहना है कि जब वो आए तुम उसको फॉलो कर सको। दैट्स इट। आशा करते हैं ये पोएट्री आपको पसंद आया होगा। अगर वीडियो अच्छा लगे तो प्लीज़ चैनल को लाइक कर दीजिए और सब्सक्राइब करके नोटिफिकेशन बेल आइकॉन दबा दीजिए, क्योंकि ऐसे ही और भी वीडियोस आने वाले हैं। Okay, so thanks for watching guys, stay tuned, more videos are coming up.